लेबलान के हिजबुला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से दहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट ना खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाज शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है 65 रॉकेट से दहल गया इसराइल किरियाद में आईडिया फट्वाटर पर हमला नसरल्ला के कत्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वारियर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके इस गुल्ला फाइटर्स ने किये निशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से इस गुल्ला ने आईडिएप के सैनने ठिकाने को तभा करने का अइलान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि इस गुल्ला के रॉकेट अटाक को मजबूती से जवाब दिया गया है ज्यादा तर रॉकेट को हवा में ही तभा कर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस गुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाइशी बस्कियों में भी भटे हैं हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुक्षान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोध लिवनान फ्रंट की जगा गजा में दिखने लगा है गजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी गजा सिटी रह रहकर आग की लपतों में घिरती है चीख पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे हैं आसमान से परस रही मिसाईले मौत बाट रही है हमास लडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो युद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भन नहीं असल लडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहरा मचा रहे हैं उसकी बस एक जलक देखिए सुरंग से दबेपाउं निकलते हैं हमास के बंग स्कॉट इसराइल की फोर्स को करीब जाकर दहलाते हैं सिनवार के आत्म घाती हमलावन इस घातक और विद्बंसक हमले का तोड अब तक नेतन याहू कि सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबलर करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लड़ा का पत्धरों से बनी इमारत में शरन लेकर मैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेस बैंक के हिबरॉन में ये भिलंग कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लड़ाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेख जाइट टावर्स इलाके में हुई भीशन लड़ाई में आईडियफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से छिप गए टनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पड़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही इरान और हिजबुल्ला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर कैबिनेट मंत्री और सेन ने परमुक बैनी गेंट्स नेतो नेतनियाहू को ये वॉर्णिंग भी जी है कि सुरंग में बैठे सिन्वार का सफाया लगभग नामुमकिन है अगर नेतनियाहू सही युद ररन निती नहीं बना पा रहे तो हुने सरेंडर कर देना चाहिए नेतनियाहू लो मवीन शे अखरी शिवाब अक्तोबर है को लिशतना हम येश लो सफेक शेनुआर है खुसाल शेनागिया लगए लेन शे चर्की तमीड हमास चीफ सिनवार बीते दस माह से सुरंग में चिपा बैठा है सिनवार अमेरिका और इसराइल दोनों को चख्कमा दे रहा है आखिर सिनवार का सर्च उपरेशन इतना लंबा क्यों खिसता जा रहा है क्या है अंडर ग्राउंड घजा की हकीकत इसराइली हमलों से बचने के लिए हमास ने पूरे घाजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते हैं हमास के इस नेटवर्क को घाजा मेट्रो या अंडरग्राउंड घाजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने ये अनुमान लगाया था कि पूरे घाजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हाला कि या आंकलन उस वक्त गलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को खोज निकाला हमास के इसी अंधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदक बना कर रखा गया है एक एकर हमास लड़ा के बंदकों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेड़ा मचा हुआ है आल ही में 6 बंदफू की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतन्याहू जहां बैकफुक पर है वहीं सिन्वार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिन्वार ने सभी सुरंगों के दर्वाजों को धमागे का ट्रगर बना दिया है अमाज का अंडरगराउन नेटवर्क एक अरफ डॉलर से ज्यादा करच करके अपग्रेड किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाये गया है कि बाहर से छूते ही जोरदार दमाके होने लगते हैं GPS सिस्टम और रोबोट से उपरेट होने वाला ये सिस्टम मिसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है अमाज की सभी सुरंगे घाजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थाल है अमाज की रणनीती थी इलाके पर कब्जा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिनवार की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर घुले आम भूमता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गल्यों में भूम चुके सिनवार को आईडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमास की सुरंग जाल को भीदपाना आसान नहीं है आईडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास तरह से भी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनौती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक्त लगता है इसी फासले को हमास रडा के अपने हक में इस्तिमाल करते है वार जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रॉब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने इस्राइल पर साथ अक्तूबर को हमास की ओर से किये गए नरसंगार के आरोपों की घोशना की है इस्राइल में साथ अक्तूबर 2023 को हुए नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाईल हानिया मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आपरादी का रूप तै कर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू योग की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yaya Sinwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah, have led Hamas' efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim America में हमास की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है लेकिन सुपर पावर, हमास कमांडों तक कभी पहुच पाएगा भी पिलाल इसके कोई आसान नहीं दिख रहे इरान के समर्थन से हमास फिर से ताकतवर बन चुका है इरानी हत्यारों से हमास के लड़ाके तुलकरम और वेजब बैंक में आईडियेफ कोच छका रहे है रफा फरंट पर हिजबुल्ला के फुल सपोर्ट ने भी हमास लड़ाकों में नई जान फूब दी है आईडियेफ कोच सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फ्रंट पर है जहां असरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटवार शुरू कर चुकी है अपने टॉप कमांडरों के खात्मे से बॉकलाए हिजबुल्ला फाइटर इसराइल में खुशकर बड़े हमले की प्लानिंग में है उफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुल्ला फाइटर गाजा की सुरंग में बेस बना कर हमास के साथ जॉइंट अटाक को अन्जाम दे सकते हैं इसका पता सीरिया बॉर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है यहां IDF ने बॉर्डर पर घुसपैट कर रहे एक संदिक्त का खात्मा किया है इसराइल की बार के करीब कई दिनों से काफी हलचल देखी जा रही है IDF की वार्णिंग के बाद भी जब एक संदिक्त ने बार पार करने की कोशिश की तो उसे धेर कर दिया गया इससे साफ हो गया है कि इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी ऐलर्ट मोड में रहना होगा सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को दहला सकता है